आज है 8 अक्टूबर 2022 और चलिए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी इम्पोर्टेंट क्विज। सो चलिए देखिए, पहला क्वेश्चन है हमारा कि कौन सी स्ट्रेट ब्लैक सी और सी ऑफ एजो को कनेक्ट करती है। अब ये न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि देखिए रिसेंटली यूक्रेन ने जो इन दोनों के कनेक्शन का जो इनमें से आंसर है उसका जो ब्रिज है उसको उड़ा दिया गया है रशिया यूक्रेन की लड़ाई के बीच में। सो, इसका जो आंसर आप देख सकते हैं यूक्रेन रशिया के बीच में क्रीमिया को जोड़ते हुए ये कर्च स्ट्रेट आंसर इसका आ जाएगा जो सी ऑफ एजो और ब्लैक सी को कनेक्ट करती है। ये रही न्यूज़, देखिए इस ब्रिज को ऐसे उड़ा दिया गया। नेक्स्ट है फिलीपींस की राजधानी क्या है इनमें से, ढाका, बीजिंग, बैंकॉक या मनीला। तो आप देख पाएंगे कि फिलीपींस की जो राजधानी है वो है Manila. So answer D is your right answer. Okay, next है हमारे पास that where is the headquarter of SBI located. अब ये न्यूज़ में क्यों, देखिए हमारे जो बैंक्स होते हैं उनके हेडक्वार्टर का थोड़ा हमें आइडिया होना चाहिए क्योंकि वो न्यूज़ में रहते हैं कहीं ना कहीं। सो, कहाँ पर है इसका हेडक्वार्टर आप देख सकते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जो हेडक्वार्टर है वो है मुंबई के अंदर। So answer B is your right answer. अच्छा जी, आरबीआई का हेडक्वार्टर का है, आरबीआई का हेडक्वार्टर भी मुंबई के अंदर ही लोकेटेड है। नेक्स्ट है देखिए सोलोमन आइलैंड किस समुद्र में है। अब सोलोमन आइलैंड क्यों है, देखिए रिसेंटली आपको पता है चाइना यूएसए का जो है एक डिबेट चलता रहता है इस चीज़ में, ट्रेड में, काफ़ी अन्य टॉपिक्स में भी। चलिए पॉलिटिक्स पे इतना ध्यान नहीं देंगे हम, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू समझते हैं कि ऐसा माना जा रहा था सोलोमन आइलैंड के साथ चाइना ने कुछ एग्रीमेंट किया और वहाँ पर अपनी आर्मी रख रखी है। अब सोलोमन आइलैंड है ऑस्ट्रेलिया के ऊपर, ठीक है, तो यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया को लगा कि हमें खतरा है, तो उन्होंने पूछा कि बताइए क्या ट्रूप्स हैं, तो उन्होंने जवाब दिया कि नहीं जी कोई चाइनीज ट्रूप नहीं है। That's why कौन से समुद्र में ही है, पैसिफिक ओशन में सोलोमन आइलैंड लोकेटेड है। अगला क्वेश्चन है कि कौन सी कमेटी बनाई गई है शेड्यूल कास्ट, एससी का मतलब यहाँ पर शेड्यूल कास्ट पीपल जो कन्वर्ट करते हैं दूसरे धर्म में, क्या उनको हम शेड्यूल कास्ट माने नहीं माने, किस हिसाब से कौन सी कमेटी बनाई गई है, कौन है उसके हेड। तो आप देख सकते हैं इस कमेटी के जो हेड है वो है के जी बालकृष्णन। तो के जी बालकृष्णन जी इसके हेड है यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद आप देख पाएंगे क्यों बनाई गई। देखिए 1950 में हिंदू लोगों के बाद को जो शेड्यूल कास्ट मानते थे, धीरे धीरे सिख में अलाउड किया गया, बुद्धिस्ट में, लेकिन मुस्लिम क्रिश्चियन में अभी भी अलाउड नहीं किया गया। तो इस कमेटी की जांच यही होगी। अगला क्वेश्चन है जिनजियांग प्रोविंस का है। ये न्यूज में इसलिए United Nation Human Rights Council की वजह से। तो ये कहाँ पर लोकेटेड आप देख सकते हैं, इंडिया के टच करता है जिनजियांग, चाइना के अंदर ये लोकेटेड है, तो China. So answer B is your right answer. Okay, so आपको ये अच्छे से समझ लेना है कि जिनजियांग प्रोविंस में क्या होता है, वहां पर जो मुस्लिम लोग रहते हैं उनके ऊपर काफी अत्याचार होता है चाइना के द्वारा। इसके ऊपर चर्चा होनी थी United Nation Human Rights Council में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है ई रूपी। देखिए एक तो होता है e rupee, this is different, और ये है ई रूपी। तो ये डिजिटल रूपी कौन लॉन्च करने वाला है, इसको लॉन्च किया जाएगा देखिए आरबीआई के द्वारा, ये रिजर्व बैंक ने बताया है। सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी इसको बोलते हैं। तो आरबीआई ये हमारी डिजिटल करेंसी लॉन्च करेगा जिसका नाम होगा डेफिनेटली ई रूपी, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है देखिए D K D two peak, ये कह रहा है D K D two peak कहाँ पर है, कौन सी यूनियन टेरिटरी या स्टेट के अंदर ये लोकेटेड है। तो आप देख सकते हैं D K D two peak का मतलब है द्रौपदी का दंड पीक, इसका मतलब हुआ द्रौपदीज हिल, इसका मतलब होता है द्रौपदी की पहाड़ी, ठीक है। कहाँ पर लोकेटेड है, उत्तराखंड के अंदर ये लोकेटेड है। तो आंसर बी आपका हो जाएगा राइट आंसर। यहाँ पर देखिए उत्तराखंड, ये, ये बाउंड्री देख सकते हैं और यहाँ पर ये लोकेटेड है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बृहदेश्वर टेम्पल की स्टेट के अंदर लोकेटेड है। देखिए बृहदेश्वर टेम्पल जो है वो न्यूज में क्यों है, क्योंकि चोला एम्पायर के ऊपर एक नई मूवी बनी है साउथ में और उस पर हो चुकी है पॉलिटिक्स स्टार्ट, और डेफिनेटली पॉलिटिक्स पे हमें ध्यान अगेन देना नहीं है इतना ज़्यादा, हमें हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है कि चोलास ने क्या क्या किया था। तो ये जो बृहदेश्वर टेम्पल आप देख सकते हैं यहाँ पर लोकेटेड है और ये जो स्टेट है वो है Tamil Nadu. So answer C is your right answer and it is 66 metre high. और किसने बनवाया है, राज राज चोला ने, ठीक है, इसको बनवाया। नेक्स्ट है कि कौन सा गांव पहला सोलर पावर्ड गांव होने वाला है भारत का। तो आप देख पाएंगे कि न्यूज में ये है कि 9 तारीख को, 9 अक्टूबर को प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी गुजरात के दौरे पे जाएंगे और पहला वहाँ का सोलर पावर्ड विलेज या इंडिया का भी डिक्लेयर करेंगे, जिसका नाम होगा मोधेरा। अच्छा जी, अब गांव तो बहुत है, मोधेरा ही क्यों? क्योंकि मोधेरा में सन टेम्पल भी लोकेटेड है, तो that's why इसको चूज किया गया है। एक ये भी रीजन हो सकता है, ठीक है। सो ये थे आज के हमारे टॉप 10 क्वेश्चंस एमसीक्यूज, जिसमें हमने कुछ स्टैटिक बातें भी डिस्कस की, करंट अफेयर की बातें तो डेफिनेटली डिस्कस की ही हैं। So please please I request that आप इसको लाइक और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें, सो that exam जो आने वाले उनमें काफ़ी हेल्प हो काफ़ी बच्चों को। So thank you everyone.